हेलो एवरीवन वेलकम अगेन टू लंडरे देतिमन आज हम करने वाले हैं सेवन्थ क्लास में ही थर्ड चेप्टर के कुशन आंसर जिसमें क्रिसी एवम से चाई का चेप्टर हम लोगों ने बहुत अच्छे से पढ़ लिया था तो आप लोगों ने यदि नहीं पढ़ा है तो प्लेलिस्ट में वीडियो डाले जा चुके हैं वहाँ आप देखिएगा चाहे आप फर्स्ट ग्रेट की तियारी कर रहे हूं सेकिंड ग्रेट की कर रहे हूं तो वहाँ आपके ये कुशन आंसर जो है बहुत ज़्यादा इंप पढ़ा था तो फसलें जो होती है वो दो टाइप की होती है एक होती है खाद्यान फसलें जिनको हम भोजन के लिए उप्योग में लेते हैं ठीक है दूसरी होती है व्यापारीक फसलें जिनका उत्पादन जो है वो हम केवल व्यवसाय के लिए करते हैं तो इन ही के बारे मे हम लोग इस चैप्टर में पढ़ेंगे तो यहां हम हर कुशन जो है वो डिसकस करेंगे जितने भी कुशन बन सकते थे इस चैप्टर में सभी यहां पर मैंने ले लिये हैं तो कुशन वन देखिए खाद्यान फसल है खाद्यान फसल किसे कहते हैं तो वे फसलें जो की भोजन के लिए उपयोग में ली जाती हैं। ऐसी फसलों को हम खाद्यान फसले कहते हैं यानि खाई जाने वाली वो फसले जैसे गेहूं है, जौ है, जौ है, जौार है, मक्का है, चावल है, डाले हैं जो की हम अपने जीवन में उपयोग में लेते हैं नेक्स्ट कुशन देखिए, व्यापारिक फसल है, व्यापारिक फसल किसे कहते हैं, तो मैंने आपको बताया कि जिन फसलों का उत्पादन केवल व्यवसाय के लिए किया जाए, केवल व्यवसाय के लिए, तो वो कहलाती हैं व्यापारिक फसले, जैसे कि गन्ना है, कपास है, तमबाकू है और तिलहन है, क्योंकि हम इनका डेली में यूज नहीं लेते हैं, इनका उपियोग जो है, वो हम केवल व्यवसाय के लिए ही करते हैं, इनका उत्पादन किसके लिए करते हैं? व्यवसाय के लिए. राजिस्वान में मक्का कहां का मुख्य भोजन है? तो यह मेवार का मुख्य भोजन है. राजिस्वान में प्रमुख मक्का उत्पादक शेत्र हैं. तो यह है मिवाड का मुक्य बोजन है और यह है उत्पादित होता है भील वाड़ा, उधैपूर, वासवाड़ा, चितोर गड़ और रासमद में नेक्स्ट देखीए कोशियन नंबर 5 है किस फसल की उत्पादन में राजिस्थान प्रतम इस्थान पर आता है तो वो कौन सी फसल है जिसमें राजिस्थान नंबर वन पर है तो वह है बाजरा जिसमें नंबर वन पर है इसब गोल, सरसों, गौार, मौत और जीरा तो इनमें राजिस्थान जो है उत्पादन करने में सबसे नंबर वन इस्थान पर आता है जिसमें कई बार एक्जाम में सर सरवादिक सिचाई किस से होती है? सबसे ज़्यादा सिचाई किस से होती है? तो यह कुए और नलकूपों के द्वारा होती है. राजिस्थान में सरवादिक सिचाई किस से होती है? कुओं से होती है और नलकूपों से होती है. तो सिचाई के जो साधन होते हैं, नलकूप होते ह और नहरे होती हैं, जिसमें राजेस्थान में कुए और नलकूपों से सबसे ज़्यादा सिचाई की जाती है। Waterman के नाम से कौन प्रिसिद्ध है? तो नाम जो है वो ध्यान से याद रखना है? राजे इंदर सींग जो कि वाटर मेन के नाम से प्रिसिद्ध हैं तो जो राजे इंदर सींग थे इन्हों ने जल संडक्शन के शेतर में कार्य किया और यहां तक कि इन्हों ने अपनी नौकरी भी छोड़ दी थी घर का सामान तक बेच दिया था ताकि राज्य को जल संकट से उबार सकें तो इसी वज़े से इन्हें रमन मैक्स से पुरुसकार से सम्मानित किया गया था नेक्स्ट देखिए कुश्य नमबर 8 है तो इसका जो सही आंसर है वो है श्री गंगा नगर जिले के सूरतगड में यहाँ पर एश्या महादीब का सबसे बड़ा क्रशी पॉम इस्तित है कुश्यन 9 है राजिस्तान में किस नहर से स्री गंगा नगर, हनुमान गड़, बीका नेर, जैसल मिरजिलों में नहरी सिच्चाई की जाती है तो किस नहर से की जाती है यहाँ पर तो देखिए यह कौन सा भाग है ये राजिस्तान का पक्षमी भाग है जो की सुच कर है जाता है तो यहाँ पर इंद्रा गांधी नहर के द्वारा जो है नहरी सिच्चाई यहाँ पर होती है तो इस चैप्टर में किवल 9 ही कुष्चन निकल कर आए हैं और ये 9 के 9 जो है इंपोर्टेंट है आपके एक्जाम म आ सकते हैं तो इनको बहुत अच्चे से आप लोग याद रखिएगा तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट चैप्टर के कुष्चन आंसर करेंगे थेंक यू